हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब। उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। भगवान आप सबको खुश रखे और ढेर सारी खुशियां दे। वीडियो दोस्तों लास्ट तक देखिए। आज हम बनाने जा रहे हैं कढ़ी। तो इधर हमने सौ ग्राम के लगभग बेसन लिया है, उसे हमने छान लिया था, उसका पेस्ट बना लिया है। थोड़े से पेस्ट में नमक डालेंगे पकौड़ी के लिए। तो तेल इधर हमारा गर्म हो चुका है, इसमें हम डालेंगे पकौड़ी। बेसन को दोस्तों फेंट लेना है अच्छे से, उसके बाद ही पकौड़ी बनाएं, तब पकौड़ी बहुत अच्छी और बनती हैं और सॉफ्ट भी बहुत बनती हैं। तो पकौड़ी जब बेसन फेंट लें अच्छे से तभी बनाएं। और इधर हम डाल रहे हैं पकौड़ी, तो हमें चम्मच से बनाते हुए नहीं बना, तो इसीलिए हमने चम्मच रख दिया था और हाथ से बनाने लगे थे। जो आप लोग देख रहे होंगे, आप लोगों को ये रिफाइंड लग रहा है, लेकिन ये सरसों का तेल है। पता नहीं इस बार सरसों का तेल कैसा आ गया, बिल्कुल रिफाइंड जैसा ही लगता है। तो वापस नहीं किया दोस्तों, इसीलिए अब आप लोगों को बता रहे हैं कि आप लोगों को मिस्टेक ना हो, ये रिफाइंड है। तो इसी तरह सारे पकौड़े जो हैं वो हम निकाल लेंगे और अच्छे से पलट दिए थे। तो पकौड़े हमारे तैयार हैं कढ़ी के। देखिए दोस्तों, एकदम सुनहरे सुनहरे पकौड़े बनके हो गए हैं तैयार। इधर तेल हमारा गर्म ही गर्म ही है, तो इसमें डाल रहे हैं थोड़ी सी हींग। हींग कढ़ी के लिए बहुत ज़रूरी है, हींग डाल रहे हैं थोड़ी सी। थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। थोड़ा सा लहसुन का पेस्ट लिया है और प्याज नहीं डाला, लहसुन का पेस्ट ही डाला है थोड़ा सा। तो इसे भून लेंगे। इसके बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो अब इसमें मसाले डाल रहे हैं। मसाले नॉर्मल ही हैं, हल्दी है थोड़ी सी और एक चम्मच हल्दी है, एक चम्मच धनिया पाउडर है, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर है और नमक अभी नहीं डाला है और नमक बाद में डालेंगे, नमक पहले नहीं डाला है। थोड़ा सा पानी डाल दिया है और इसे अच्छे से मसाले को भून लेंगे। तो मसाला हमारा भुन चुका है, लोहे की कढ़ाई में बन रही है, इसीलिए मसाला हल्का काला लग रहा है दोस्तों। तो अब हमने बेसन को घोल बना लिया था बेसन का, और बहुत पतला घोल बनाना है, नहीं तो गुलथियाँ पड़ जाएंगी। और लगातार चलाते रहेंगे बेसन डालते समय, और लगातार चलाते रहेंगे जब तक हमारी कढ़ी में उबाल नहीं आ जाएगा। तो अब इसमें हम डाल रहे हैं मट्ठा।
थोड़ा सा पानी और डाल देंगे मट्ठे वाले कटोरे से। दोस्तों कड़ी को कड़ी को लगातार चलाते रहे थे, उसके बाद ही इसमें नमक और पकौड़ी डालेंगे, क्योंकि कड़ी में बहुत जल्दी गुलथियाँ पड़ जाती हैं अगर चलाएं ना तो। उबाल आने की तक चलाते रहेंगे लगातार। थोड़ा सा पानी डाल दिया है, इसके बाद अब पानी नहीं डालेंगे, तो अच्छे से उबाल आने तक इसे चलाएंगे। देखिए दोस्तों उबाल आ चुका है कढ़ी में हमारी। तो अब इसमें हम डाल रहे हैं नमक एक चम्मच, थोड़ा सा नमक और डाल रहे हैं। नमक कम ही डाला था क्योंकि पकौड़ी में भी नमक पड़ा है, इसलिए नमक पहले तो कम ही डाला था। और देखिए दोस्तों अच्छे से उबल रही है कढ़ी हमारी। अब इसमें हम डाल रहे हैं पकौड़ी। और कढ़ी में जब पकौड़ी डालेंगे इसके बाद दस मिनट तक धीमी आंच पर इसे पकाएंगे अच्छे से। जब हमारी पकौड़ी पक जाएंगी उसके बाद ही गैस बंद करेंगे। तो देखिए दोस्तों कढ़ी हमारी बन चुकी है, एकदम परफेक्ट कढ़ी बनी है, ना तो पतली है ना बहुत गाढ़ी है। इसे रख थोड़ी देर रखेंगे तो और भी गाढ़ी हो जाएगी। तो एकदम बहुत अच्छी कढ़ी बनी थी और पकौड़ी भी बहुत सॉफ्ट इसकी है। देखिए दोस्तों कढ़ी हमारी बन चुकी है। अगर आप लोगों को हमारी कढ़ी की recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें और कमेंट में ज़रूर बताएं हमारी कढ़ी कैसी बनी है। तो इसमें इसके बाद हमने थोड़ा सा तड़का लगाया है, इसमें सूखी मिर्च है, जीरा है और प्याज का तड़का लगा दिया है। अगर आप लोगों को हमारी कढ़ी की recipe पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।